चैनल मीरा गुपता इंडियन रेस्पीज में आपका हर्दिक स्वागत है पनीर के भरवा पराठे खाने में स्वाधिश वा क्रिश्पी होते हैं इनका बनाना भी बहुत आसान है इसे बच्चे वबड़े बहुत इचाव से खाना पसंद करते हैं तो आईए आज हम इस वीडियो के माद्यम से इसका बनाना दिखाएंगे तदो परांथ इसे चट्नी अचार के साथ खाकर इसके स्वाध का भरपूर आनंद उठाएंगे हर रोज के सुवे नास्ते में कुछ नया बनाना चाहते हैं तो यह स्वाधिश पनीर के परांटे बनाईए यह सुवय के इनास्ते सामके खाने में भी बनाई जा सकते हैं इसका बनाना भी आसान है इसकी सामगिरी इस प्रकार है ग्याउं को आटा दो कप बेशन चौथाई कप पनीर 100 ग्राम इसे दोकर टिसू पेपर से सुखा लें आलू दो मीडियम साइज के जो कद्दू कसकरे हुए है प्याज एक बारी कटी हुई है हरा धनिया दोकर काटा हुआ है चार चमाज लाल मिर्च पावडर आदी चमाज धनिया पावडर आदी चमाज नमक दो चमाज स्वादंसा ले सकते हैं हर इमेज एक बार ही कटी हुई, अम्चूर पाउडर आदी चम्माच, बुन्या जीरा आदी चम्माच, गरम मसाला चौथाई चम्माच, देशी घी पलांटा सेखने के लिए, इसकी जगे रिफाइंट देल भी ले सकते हैं, अब हम आटे को गुतेंगे, आटे में बेशन दा हो तो ना भी डाले, इसका स्वाथ अच्छा हो जाता है, एक तमाच नमक डालेंगे, एक तमाच घी डालेंगे, इसे अच्छी तरे से मिष्ट कर लेएगे, मिष्ट़कर के इसमें कुनगुले पानी से कूछेंगे, इस तरह से थोड़ा थोड़ा पाई डालकर आटी गूथ लेंगे इस तरह से सौप टाटा गूथ लेंगे इस तरह से घी का हाथ लगा कर इसे पंदर मिनट के लिए डख कर देंगे जब तक आटा एक सा होगा तब तक हम मसाला बना लेंगे तो चमजगी डालेंगे गी कराम होने के बाद में हरी मिल डाल देंगे दनिया पाउडर डाल देंगे इसे बूंच लेंगे बुचिने के बाद में प्याज डालेंगे प्याज को हरका सबूंच देंगे प्याजल की सिभुन चुकी है अब इसमें आलू लागएं पाउड़ डालेंगे, ताम चूर डालेंगे, जीरा पाउड़ डालेंगे, शाथ के अंसान नमग डालेंगे शार और जोट डालेंगे कि भीरा अभुष्राइम crackingपर जब के मासाला बूशिया एक ही, फॉर नमग चूर करगएंगे कालता राइंगे मासाला बुषब करेंगे जलता इस मेंड़ अजल करेंगे शाब राइंगे जैनल जैनलम मासाला डालेंगे पनीर डल देंगे, इसे मिक्स कर देंगे, पनीर औहरा दनीर आमने मिक्स कर दिया है, अब इसको थंदा होने के बाद में हम पलाँटे बनाएंगे, आवाटे को एकसा करेंगे, गीकात लगाएंगे, इसे मूत लेंगे, जब तबागरम हो रहा है तब हम लोई तोड के पराम्टा भी लेंगे जितना बड़ा बनानान उसे साब से लोई तोड़े लेंगे सुखार्टा लगाएंगे इसको तीन चार इंच के ब्यास में भी लेंगे अब इसमें मसाला बराएंगे मसाला जादा यह अच्छा लगता है अब इसको इस तरह से प्रिट लेते हुए दबाते हुए इसको बंद कर देंगे इस तरह से पूरा बंद करके इसे दबा देंगे इसे फटी नहीं इसको इसतरह से थोड़ा चौड़ा कर लेंगे के नहीं नहीं तरफ से और अब अब इसमें सूखाटर लगाएंगे इसे जार देंगे रेसको छह साथ इंच के ब्याथ में पील देंगे आवे पर थोड़ा गीड़नाएंगे इस तरह से प्राम ड़ दादेगे इस तरह से प्राम कि दल देंगे हलका सिंह या बाद में पेटेंगे अगे अगे इदाई भी थोड़ा सिंह देंगे जरा सिख जाए फिर इसे लगदेंगे इसे पलर देंगे इस तरफी ही लगदेंगे ही कम जादा अपने साथ से लगा सकते हैं केश कंपर से केंगे पराम्टा सिख चुका है अब इसे कटोड़ी पूपर रख लेंगे इस तरह से गोल लोई बनाएंगे पूरी नबा देंगे सुखा अटा लगाएंगे जाड़ देंगे इसको तीन-चार इंच के वी आत्मी बेल लेंगे इस तरह से मसाला लगकर इसे दवा के इस तरह से प्लीड लगाते हुए इसे बंद करेंगे पूरी मसाले को बंद कर देंगे इस तरह से दबा देंगे इससे मसाला चार और फैल जाएंगे इसो पलटकर भी इस तरह से फैला देंगे अगर इसमें सुकार लगाएंगे आटे को चाड़ देंगे यह पनाम पे थोड़े मौटे रखे जाते हैं इसको जम्च साग्च फीच के वियास में पेल लेंगे इसको तभी पटानेंगे, हलका सिक निवाद में पढ़ते हैं, हलका सिक चुका है, इसे हम पलट देंगे इस पर गी लगाएंगे, इसे पलट देंगे इसको मीटियम रखेंगे, इसे पराम्टा अच्छा से के, इस देरे से सारे पराम्टे से लिए स्वादिष्ट गर्मा गरम पनीर के पराम्टे बनका सार्प करने के लिए तयार हैं, हरी चट्नी अचार के साथ परोसिये, खिलाइए और खाइए आसा है, आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी, इसे ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, सेयर करें, और हमारे इस चैनल को सर्विस्क्राइब करना ना भूलें, और वीडियो के बेल आइकोन को जरूर क्लिक करें, ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन त नवाद, इस एंड स्क्रीन में हमारे चैनल के तमाम वीडियो की प्लेलिस्ट दिखाई गई है, इन वीडियो को देखकर रस्पीस बनाने का लाब उठाएं और अपना अनवाव हमारे चैनल के साथ सेयर करें,